Chhattisgarh में फर्स्ट फेज के लिए, प्रथम चरण के लिए नामांकन की प्रक्रिया आज से शुरू हो चुकी है। 13 अक्टूबर से 23 अक्टूबर तक ये नामांकन की प्रक्रिया होगी। 23 अक्टूबर तक नाम वापस लिए जा सकते हैं। कांग्रेस को छोड़ दें तो लगभग सभी दलों ने अपने उम्मीदवार तय कर लिए हैं। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री और राजनांदगांव से बीजेपी प्रत्याशी डॉक्टर Raman Singh 16 अक्टूबर को नामांकन दाखिल करने वाले हैं और इसमें शामिल होने के लिए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह भी होंगे। शाह के शामिल होने पर कांग्रेस ने निशाना साधा। कांग्रेस संचार विभाग के अध्यक्ष ने कहा, रमन सिंह को भरोसा नहीं कि वो राजनांदगांव से जीत पाएंगे कि नहीं, इसीलिए शाह का दौरा है। भाजपा में प्रत्याशी सीट घोषित होने के बाद हर जगह विरोध का सामना हो रहा है। भूपेश के चेहरे के सामने भाजपा के पास कोई चेहरा नहीं। पितृपक्ष में सूची जारी कर भाजपा ने यह भी बता दिया कि वो सनातन धर्म को नहीं मानते, पितृपक्ष में कोई शुभ काम नहीं करते हैं।
अमित शाह को भी यह भरोसा नहीं है कि किसी गुमनाम प्रत्याशी के नामांकन में जाएंगे तो भीड़ इकट्ठा होगी या नहीं होगी। दूसरी बात, रमन सिंह जी को भी इस बात का भरोसा नहीं है कि वो राजनांदगांव जीत पाएंगे नहीं जीत पाएंगे, इसीलिए वो अमित शाह के प्रभाव का उपयोग करना चाहते हैं। भारतीय जनता पार्टी ने पितृपक्ष में अपनी सूची जारी करके बता दिया कि वह सनातन धर्म के मान्यताओं के खिलाफ खड़ी हुई है।